गाइस अपने जावा के कोर्स को आगे बढ़ाते हुए अब हम लोग देखेंगे एल्स if clause के बारे में और उसी के साथ साथ हम लोग Switch Statements देखेंगे। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि मैंने ये जो चैप्टर फोर की पीडीएफ है ये मैंने आपको दे दी है बाय the way, और ये चैप्टर फोर की जो पीडीएफ है वो यहाँ पर मैंने खोल ली है और मैंने आप लोगों को लॉजिकल ऑपरेटर्स के बारे में बताया था, मैंने आपको रिलेशनल ऑपरेटर्स के बारे में बताया था, मैंने यहाँ पर आपको डिसीजन मेकिंग के बारे में बताया था, जावा में डिसीजन मेकिंग कैसे कर सकते हैं। अब टाइम आ चुका है, हम लोग आगे बढ़ेंगे और देखेंगे यहाँ पर एल्स if clause को। कभी-कभी हमारे पास मल्टीपल कंडीशंस होती हैं। मैं यहाँ पर एक फाइल बना लेता हूँ, इसका नाम मैं रखने वाला हूँ C W H underscore eighteen. तो मैं यहाँ पर C W H underscore eighteen underscore else if dot Java करके एक नई फाइल बनाऊँगा और यहाँ पर मैं एक मेन मेथड बनाऊँगा और उसी के साथ साथ जूम इन करके इसको बंद कर दूंगा ताकि आप लोग को अच्छी तरह से दिखे। अब मान लो मैं यहाँ पर int age is equal to fifty six लिख रहा हूँ और मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ if age is greater than fifty six, ठीक है। मान लो मैं यहाँ पर एज अगर ग्रेटर देन फिफ्टी सिक्स है तो मैं यहाँ पर, मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ system dot out dot print L N. मैं इसको इस तरह से करली बेस स्टार्ट करूँगा और यहाँ पर लिखूँगा system dot out dot print L N और यहाँ पर मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ पर लिखूँगा कि you are experienced, ठीक है। फिर उसके बाद मान लो अगर, अगर फिफ्टी सिक्स से बड़ी नहीं है एज, एल्स if, और मैं यहाँ पर एक और कंडीशन लिखना चाहता हूँ, मैं लिखूंगा age is greater than forty six. अगर फिफ्टी सिक्स से ग्रेटर नहीं है बट फोर्टी सिक्स से ग्रेटर है तब you are semi experienced, ठीक है। I am just making it up, मैं यहाँ पर इसको कुछ ना कुछ लिख रहा हूँ, तो मैं लिखूंगा you are semi experienced. और यहाँ पर उसके बाद मैं कुछ और कंडीशंस चेक करना चाहता हूँ, age is greater than let us say thirty six, और मैं यहाँ पर इस तरह से लिखना चाहता हूँ you are semi semi experienced, और उसके बाद एल्स यहाँ पर मैं लिखूंगा you are not experienced, ठीक है। तो ये काम कैसे करता है, देखो जो भी एज की वैल्यू होगी, मैं एक काम करता हूँ इंट एज लिखता हूँ, एक स्कैनर क्लास का ऑब्जेक्ट बना लेता हूँ। तो मैं यहाँ पर इंपोर्ट करूँगा Java dot util dot scanner और यहाँ पर मैं लिख दूंगा scanner S C is equal to new scanner और यहाँ पर सिस्टम डॉट इन, जिससे कि मैं कीबोर्ड का रेफरेंस दूंगा। और यहाँ पर मैं लिखूंगा इंट, यहाँ पर लिखूंगा age is equal to S C dot next int और यहाँ पर सिर्फ इंट एज कर देता हूँ ऐसे। अब यूज़र से मैं कहूँगा कि भाई एज एंटर करो, तो system dot out dot print L N enter your age, ठीक है। और मैं यहाँ पर इस प्रोग्राम को राइट क्लिक करके रन करूँगा, क्योंकि अगर मैं ये रन करूँगा तो जो यहाँ पर पहले से लगा हुआ था प्रोग्राम वो रन हो जाएगा। तो मैंने यहाँ पर देखो एंटर योर एज इसने मुझसे पूछा, मैं मान लो यहाँ पर 58 लिखता हूँ, तो यू आर एक्सपीरियंस्ड। अब मैं इस प्रोग्राम को वापस से अगर रन करता हूँ तो मैं लिखता हूँ मान लो 34, तो यू आर नॉट एक्सपीरियंस्ड। अब यहाँ पर मैं लिखता हूँ 23, यू आर नॉट एक्सपीरियंस्ड। और अगर मैं डाल देता हूँ इसको 36 और 46 के बीच में, यानी कि 40, तो you are semi semi experienced. तो ये जो लॉजिक है किस हिसाब से काम करता है, आपने एज की वैल्यू दी, एज की जो वैल्यू है वो इस वेरिएबल में स्टोर हो जाएगी। उसके बाद क्या होगा कि if age is greater than 56, अगर ग्रेटर देन 56 है तो ये प्रिंट हो जाएगा और इसके आगे इसको कंडीशन चेक करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसको एक if else if else ladder बोलते हैं। क्या बोलते हैं? If else if else ladder, यानी कि ये जो if else if else if else है, इन चारों में से सिर्फ एक एग्जीक्यूट होगा। अच्छा, अगर मैं इसके बाद एक इफ लिख दूं, मान लो कोई दूसरा इफ लिख दूं और उसके अंदर मान लो मैं लिख दूं if age is greater than 2 और मैं यहाँ पर लिख दूंगा you are not a baby, ठीक है, मान लो मैं ऐसे लिख रहा हूँ, तो क्या ये पूरी एक लैडर है? नहीं। If else if else if else एक लैडर है, जैसे ही एल्स आया तो ये लैडर खत्म हो जाएगी। अगर इफ के बाद एक एल्स होता तो वो लैडर खत्म हो जाती, उसके बाद आपको एक नया इफ स्टार्ट करना पड़ता। नोट्स में बहुत क्लियर लिखा है मैंने, Instead of using multiple if statements, we can also use else if along with if, thus forming an if else if else ladder. ठीक है, तो क्या होता है कि अगर मैं सिर्फ if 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 लिखता तो सारे चेक होते ये जो स्टेटमेंट्स हैं, एज ग्रेटर देन 56 भी चेक होता, ग्रेटर देन 46 भी चेक होता, ये भी चेक होता, ये भी चेक होता। तो मैं चाहता हूँ कि ये 1 2 3 4 स्टेटमेंट्स की ये जो if else if statements और एल्स स्टेटमेंट्स हैं, इनकी एक लैडर बन जाए, ये कंबाइन हो जाए और इन चारों में से सिर्फ एक चीज़ एग्जीक्यूट हो, तब मैं इसको इस तरह से लिख सकता हूँ। ये सिंटैक्स यही करता है। और यहाँ पर अगर एज ग्रेटर देन 56 फॉल्स हुई तो ये यहाँ आएगा, अगर ये ट्रू हुई तो ये रुक जाएगा और फिर सीधा यहाँ पर आएगा नीचे। तो इस तरह से हम लोग जो है if else if else का इस्तेमाल करते हैं। कितने भी एल्स इफ स्टेटमेंट्स हो सकते हैं। अच्छा, अगर मैं इफ़ के अंदर इफ़, इफ़ के अंदर इफ़, इफ़ के अंदर इफ़ डालता गया तो मेरा प्रोग्राम इंडेंट खाते खाते यहाँ तक आ जाएगा और यहाँ पर एक स्क्रॉल बार आ जाएगा, तो वो अच्छा नहीं लगेगा। तो इसीलिए हम लोग एल्स इफ क्लॉज का यूज़ करते हैं। आप ऐसा भी कर सकते थे, एक इफ़ डालो और फिर उसके अंदर एक और इफ़ डाल दो और या फिर if else if ऐसे डालो। अगर आप एल्स इफ का एफिशिएंट यूज़ नहीं करोगे तो इंडेंटेशन ज़्यादा आ जाएगा आपके प्रोग्राम में, nested if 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 आएंगे, वो अच्छा नहीं लगेगा, डेफिनेटली अच्छा नहीं लगेगा। तो इसीलिए आप क्या करें कि लॉजिकल ऑपरेटर्स का यूज़ करें। अगर आप if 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 करते जाएंगे और आप लोग यहाँ पर लॉजिकल ऑपरेटर्स और रिलेशनल ऑपरेटर्स का ढंग से प्रयोग नहीं करेंगे तो आप एक कंडीशन जहाँ लिख सकते थे उसकी बजाय आप नेस्टेड 5 इफ लिखेंगे, which will make your program look ugly. आपका प्रोग्राम बदसूरत दिखेगा, अगली दिखेगा, अगली, ठीक है।
तो आगे बढ़ते हैं, ये एल्स if तो क्लियर हो गया आपको। और यहाँ पर मैंने सिंटेक्स भी लिखा हुआ है नोट्स के अंदर, ये जो पीडीएफ है ये तो डाउनलोड कर ली होगी आपने, मैंने दे दी थी पिछले वीडियो में। अच्छा, बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि यार पूरे कोर्स की पीडीएफ सारी दे दो एक बना के, वो भी मैं दूंगा at the end of the course, ठीक है। At the end of the course एक पीडीएफ जिसमें सारे चैप्टर्स होंगे। और मैं प्लान कर रहा हूँ टू रीस्कैन, मैं वापस से उसको स्कैन करने का प्लान कर रहा हूँ। तो मेरा प्लान है एक नया फ़ोन ख़रीदने का, मैं आपके साथ शेयर करता हूँ पूरा ट्रांसपेरेंट रह के। मेरा एक प्लान है नया फ़ोन लेने का जिसका कैमरा बहुत अच्छा होने वाला है। अभी यहाँ पे जो मेरा काम चलाऊँ, काम चलाऊँ तो नहीं, बहुत अच्छा कैमरा है वैसे, बट जो भी मेरे पास है अभी अवेलेबल उससे मैं इसको स्कैन कर रहा हूँ। लेकिन जब मेरा नया फ़ोन आ जाएगा ना, तब फिर आपको फ़ोटो देख के आप पूछोगे कि यार क्या मज़ेदार फ़ोटोज़ आई हैं। तो वेट करो थोड़ा सा, मैं बनाकर आप लोगों को दे दूंगा एक पीडीएफ। ये कोर्स की playlist एक्सेस करो, यहाँ क्लिक करके बुकमार्क करो, यहाँ क्लिक करके सेव करो। हम लोग देखते हैं अब आगे बिना टाइम को वेस्ट करते हुए स्विच केस कंट्रोल इंस्ट्रक्शन। देखो स्विच केस कंट्रोल इंस्ट्रक्शन क्या होता है। अब स्विच केस कंट्रोल इंस्ट्रक्शन के साथ साथ मैं आप लोगों को ब्रेक कीवर्ड के बारे में बताऊंगा। तो जो स्विच केस होता है वो इस्तेमाल होता है जब हमें चॉइस बनानी होती है। चॉइस हमारे पास होती है डिफरेंट ऑल्टरनेटिव्स के बीच में, हमें एक मेन्यू बनानी होती है जिसमें बहुत सारी चॉइसेस हों, यूज़र को बहुत सारी चॉइसेस मिलें कुछ भी करने के लिए। तो देखो यहाँ पर लिखा है मैंने, switch case is used when we have to make a choice between number of alternatives. आपको अलग-अलग ऑल्टरनेटिव्स के बीच में चॉइस बनानी है एक गिवन वेरिएबल के लिए। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं यहाँ पर मैं एक नई फाइल, क्या इसी में बताता हूँ मैं, मैं इसी को आगे बढ़ाऊंगा। मैं ये जो इंट एज से लेके मैंने यहाँ पर एक काम करता हूँ, ये जो चीज़ लिखी है अभी, ये जो if else वाली लैडर है इसको मैं ज़रा कमेंट आउट कर रहा हूँ और इसको यहाँ तक मैं कमेंट आउट करूँगा, ठीक है। और इसको मैं हटा देता हूँ और ये मैंने कमेंट आउट कर दिया इसको। अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पर मैं यहाँ पर लिखता हूँ, इनफैक्ट इसको नीचे फेंक देता हूँ। तो एज इज इक्वल टू आपने नेक्स्ट इंट से ले लिया। अब यहाँ पर आप लोग स्विच लिखेंगे, ठीक है। आप लोग यहाँ पर स्विच लिखेंगे और उसके बाद आप लोग लिखेंगे एज। स्विच एज आपने लिखा और आप इसको इस तरह से स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। तो ये जो है ब्रैकेट ये यहाँ बंद हो रहा है, क्लास का ब्रैकेट यहाँ बंद हो रहा है, ये कर्ली ब्रेस जो है ये आपके बैलेंस होने चाहिए वरना दिक्कत हो जाएगी। स्विच एज मैं लिखूंगा यहाँ पर, मैंने एज को यहाँ पर दे दिया स्विच को। अब मैं केसेस अलग अलग लिखूंगा, मैं यहाँ पर लिखूंगा केस 18 और मैं यहाँ पर लिख दूंगा sout you are going to become an adult, ठीक है। और उसके बाद मैं यहाँ पर ब्रेक लगाऊंगा। अब ये ब्रेक क्या होता है ये मैं भी बताता हूँ आपको, बट मैं दो तीन केसेस और ले लेता हूँ। और मैं यहाँ पर लिखता हूँ केस जो अगला वाला है उसको भी लिख देता हूँ। मैं लिखता हूँ यहाँ पर अगर केस आपका 21 है, you are going to become, you are going to ज्वाइन अ जॉब, ठीक है। 22 कर देता हूँ यार, 23 कर देता हूँ, लो यार कहाँ परेशान हो रहे हो, ठीक है। इसको अब मैं क्या करूँगा, जो दूसरा केस है मैं लिखूँगा यहाँ पर 60 और मैं लिख दूँगा you are going to get retired, ठीक है। और उसी के साथ साथ मैं यहाँ पर डिफ़ॉल्ट, एक डिफ़ॉल्ट लिख दूंगा और यहाँ पर एक system dot out dot print L लिखूंगा और यहाँ पर लिखूंगा enjoy your life, enjoy your life, ठीक है। इस तरह से मैंने लिख दिया। अब मैं क्या करूँगा, इसको रन करके आपको दिखाता हूँ। देखो मैं इसको रन करूँगा तो क्या होगा, मैं अगर 18 लिखता हूँ यहाँ पर 18, तो यहाँ पर देखो क्या आ रहा है, you are going to become an adult, ये आ रहा है, ठीक है। इसके बाद मैं इसको वापस से रन करता हूँ, you are going to join a job, ठीक है, 23, 23, ठीक है। अब इसके बाद मैं अगर 60 डालता हूँ, you are going to get retired, और इसके अलावा कोई और एज डालता हूँ, मान लो 56, तो जो डिफ़ॉल्ट के अंदर डाला था एंजॉय योर लाइफ वो आ गया। अच्छा ये ब्रेक का क्या काम है, आप लोग कहोगे ब्रेक क्या है? ब्रेक का मतलब है कि तोड़ दो और बाहर निकल जाओ। ब्रेक का मतलब है तोड़ दो, ठीक है। ब्रेक का मतलब होता है ना, ब्रेक कर दिया ग्लास, तो ब्रेक का मतलब होता है कि ये स्विच को तोड़ो और इससे बाहर निकलो, ठीक है। तो क्या होगा अगर मैं यहाँ पर एक thanks for using my Java code, ठीक है, मान लो मैं इसको ऐसे लिख रहा हूँ। अब मैं इसको रन करूँ अगर और 18 यहाँ पे लिखूँ तो क्या होगा, अगर मैं इसको 18 यहाँ पर लिखूँ तो क्या होगा, ये चीज़ प्रिंट होगी और ब्रेक हो जाएगा। ब्रेक का मतलब क्या है, ब्रेक का मतलब है बाहर आ जाओ और ये एग्जीक्यूट कर दो। कहाँ से बाहर आ जाओ, बाहर आ जाओ यहाँ से, स्विच से। अच्छा अगर ये ब्रेक यहाँ पे नहीं होता तब क्या होता, मेरी बात क्या मानोगे, करके ही दिखा देता हूँ आपको मैं, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर क्या किया, सारे के सारे ब्रेक को हटा दिया यहाँ से, और अब मैं आप लोगों को दिखाता हूँ अगर मैं 18 डालूंगा तो 18 के बाद के सारे केसेस को ये एग्जीक्यूट करेगा, विच इज़ अ प्रॉब्लम, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि 18 के सारे केसेस को मैं एग्जीक्यूट करूं। अगर मैंने 18 डाला तो देखो you are going to become an adult भी आ रहा है, ज्वाइन अ जॉब भी आ रहा है, रिटायर्ड भी आ रहा है और एंजॉय योर लाइफ भी आ रहा है। तो क्या होता है, स्विच केस का डिफ़ॉल्ट बिहेवियर कुछ इस प्रकार से होता है कि जैसे ही कोई केस मैच होता है उसके बाद के सारे केसेस वो प्रिंट करता है। मैं दिखाता हूँ आपको, अगर मैं 23 भी लिखूंगा तो 23 से लेकर सारे केसेस वो प्रिंट कर देगा। देखो join a job, to get retired, enjoy your life, ये सारे इसने एग्जीक्यूट कर दिए। तो अगर यहाँ मैच हुआ तो इसके बाद के सारे केसेस जो है वो एग्जीक्यूट कर देगा, इंक्लूडिंग डिफ़ॉल्ट, इंक्लूडिंग डिफ़ॉल्ट। तो होगा क्या ऐसा करने से, ऐसा करने से फिर ये होगा, दिक्कत होगी, आपको होगी कि यार ये मतलब मुझे तो सिर्फ 23 को मैच कराना था, ये क्या हो गया 23 के साथ साथ ये 60 भी मैच कर गया, डिफ़ॉल्ट भी मैच कर गया। तो आप क्या करते हो, आपको एक्सप्लिसिटली बताना पड़ता है अपने प्रोग्राम को कि भाई अगर 23 मैच होता है तो ये काम करके ब्रेक कर देना, मुझे और आगे नीचे नहीं जाना, ठीक है।
तो ये डिफ़ॉल्ट बिहेवियर होता है और आपको ब्रेक करना होता है। अब ब्रेक का यूज़ लूप्स में भी है, ठीक है, तो वो भी देखेंगे। ब्रेक और कंटिन्यू दो स्टेटमेंट्स हैं, वो देखेंगे। लेकिन अभी यहाँ पर नोट्स इतने प्यारे हैं कि आपको कोई दिक्कत ही नहीं होगी, ठीक है। तो यहाँ देखो, switch case is used when we have to make a choice between number of alternatives for a given variable. मैंने यहाँ पर लिख दिया है पूरा का पूरा जो सिंटेक्स है कि इन केस अगर कभी दिमाग से निकल जाता है तो बाद में आप लोग जो है इसको रेफर कर सको नोट्स को। और यहाँ पर मैंने लिखा है var can be an integer character और स्ट्रिंग इन Java. तो ये एक अच्छा सवाल है कि ये जो वेरिएबल है मैं इसको वार कर देता हूँ। इनफैक्ट एक काम करता हूँ, क्योंकि मैं ये एज यूज़ कर रहा था नीचे वाले प्रोग्राम में, मैं ये चीज़ कॉपी करके डालता हूँ, वरना आपका प्रोग्राम चलेगा नहीं नीचे वाला। अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा, इसको वार बना दूंगा, इसको वार बना देता हूँ। और तो अब मैं क्या करूँगा, ये जो स्कैनर वगैरह और ये सब मैंने लगाया इसको हटा देता हूँ। मैं यहाँ पर एक एक करके इसको कैर वार करता हूँ। पहले मैंने कैरेक्टर बना दिया वार को एक, और मैं यहाँ पर आर कैरेक्टर जो है वो मैच कर रहा हूँ। तो अभी मैं यहाँ पर सारे कैरेक्टर्स मैच करूँगा। मैं कहूँगा अगर आर है तो ये प्रिंट करना, सी है तो ये प्रिंट करना, और फिर डी है तो ये प्रिंट करना, और डिफ़ॉल्ट में ये प्रिंट कर देना। तो इस प्रोग्राम को रन करूँगा तो देखो you are going to become an adult आ गया। अगर आर यहाँ होता और यहाँ पर मान लो सी होता तब मैं इसको रन करता तो यहाँ पर देखो ये आर वाला मैच करेगा, you are going to join a job, यहाँ पर ये इस तरह से ये प्रिंट करेगा। अब ये कैर की जगह ये स्ट्रिंग भी हो सकता था, ये मैं दिखाना चाहता हूँ आप लोगों को। और मान लो मैंने स्ट्रिंग हैरी लिख दिया। अब अगर मैं यहाँ पर लिखता हूँ शुभम और यहाँ पर मैं सौरभ, ठीक है, और यहाँ पर मैं लिखूँगा कुछ इस तरह से आ, विशाखा, ठीक है, और यहाँ पर string var is equal to ये लिखा मैंने। तो मैंने इस तरह से लिख दिया। और जब भी यहाँ पर हैरी है तो हैरी को तो मैंने मैच ही नहीं करा तो डिफ़ॉल्ट आना चाहिए, तो यहाँ पर इंजॉय योर लाइफ आना चाहिए, ठीक है। तो देखो इंजॉय योर लाइफ आ रहा है, लेकिन अगर मैं इसको शुभम कर देता हूँ तो यहाँ पर देखो कि क्या लिख कर आ रहा है, यहाँ पर you are going to become an adult आ रहा है, पहला वाला मैच करा दिया इसने। तो जैसे कि मैंने नोट्स में आप लोगों को बताया, var can be an integer character और string in Java, a switch can occur within another but in practice this is rarely done, ठीक है। तो ये नोट्स थे, मैंने अच्छे से आप लोगों को एक्सप्लेन करने का पूरा प्रयास किया, I hope समझ में भी आ गया होगा आप लोगों को। अब यहाँ पर हम क्या करने वाले हैं कि एक चीज़ देखेंगे। देखो ये जो इंटेलिजे आईडी है ना, बड़े कमाल की चीज़ है, मैं आपको दिखाता हूँ क्यों। जैसे ही आप अपना एरो लेकर जाओगे स्विच पर, तो देखो ये कह रहा है switch statement can be replaced with enhanced switch, और आप जैसे ही इस, इस पर क्लिक करोगे रिप्लेस विद इनहैंस्ड स्विच, तो ये कुछ इस तरह से रिप्लेस हो जाएगा। तो ये जो इनहैंस्ड स्विच होता है Java के अंदर, उसका मतलब क्या होता है कि जो केस है, अगर आपने इस तरह से लिख के एक एरो लगा दिया तो ये एक एक करके सारे केसेस को कंसीडर करेगा और इनको प्रिंट करेगा। और अगर मेरे स्विच केस में एक से ज़्यादा लाइंस भी होती तब ये अपने आप इसको ऐसे रिप्लेस कर देता है। तो मैं इसको इस तरह से रिप्लेस कर सकता हूँ। इन्हांस स्विच बोलते हैं इसको, और इसका सिंटेक्स भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो स्विच वेयर आपने यहाँ पर लिखा और उसके बाद आप अपने केसेस को ऐसे लिख सकते हो, जितने भी आप लोगों ने लाइंस लिखनी है, जो भी लाइन ऑफ कोड लिखना है, इस तरह से लिख दोगे आप। और इसको ब्रेक की ज़रूरत नहीं है, सबसे बड़ी चीज़ इसको ब्रेक की ज़रूरत नहीं है। मैं आपको दिखाता हूँ क्यों इसको ब्रेक की ज़रूरत नहीं है। आप जैसे ही यहाँ पर सौरभ मैच कराओगे, शुभम ही अगर आप मैच कराओगे तो you are become, you are going to become an adult जो है तीन बार यहाँ पर प्रिंट हो गया, और फिर thanks for using my Java code यहाँ पर प्रिंट हो गया, ठीक है। अगर मैं इसको सौरभ से मैच कराऊँ तो आप लोग देखो यहाँ पर you are going to join a job, ये यहाँ पर प्रिंट हो गया। तो इस तरह से आप लोग एक इनहांस स्विच भी लिख सकते हो। And enhance switch speaks for itself, ये अपने बारे में खुद बता रहा है कि भाई स्विच वायर किया आपने, यहाँ पर एक केस लिखा, दूसरा केस लिखा, और उसके बाद आपने जो है यहाँ पर देखो ये कह रहा है कि switch label Saurabh is the only reachable in the whole switch. तो ये भी आपको ये बताने की कोशिश कर रहा है कि यार आपने स्ट्रिंग को हार्ड कोड किया है तो यार यही तो एग्जीक्यूट होना है, तो ऐसे क्यों लिख रहे हो कोड। बट अभी हम लर्निंग पर्पज़ के लिए कर रहे हैं इसको। तो यहाँ पर इंटेलिजे आईडी आपको दस बातें बताता है, कुछ भी होता है दस बातें आपको बता दे कि यार ऐसे कर लो वैसे कर लो। इसलिए मुझे जावा के लिए बहुत अच्छी लगती है, लेकिन मैं यूज़ तो विजुअल स्टूडियो कोड ही ज़्यादा करता हूँ। बट अगेन आप कोई भी आईडी जो भी जम रही है आपको, आप वो यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर जो है हम स्विच केस जो है इस तरह से लिख सकते हैं, इसको बोलते हैं इन्हांस्ड स्विच, और इसका सिंटेक्स कुछ इस प्रकार से है। लेकिन जो ट्रेडिशनल स्विच है इसका सिंटेक्स मैंने नोट्स में लिख रखा है, ठीक है। सो आई होप कि स्विच केस आप लोगों को समझ में आ गया। गाइस अगर आप लोगों ने ये playlist अभी तक एक्सेस नहीं करी है तो उसको कर लेना, यहाँ क्लिक करके बुकमार्क और यहाँ क्लिक करके सेव कर लेना। अगर आपने लाइक नहीं किया है यार वीडियो तो आप प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना, या फिर आप मुझे नीचे कमेंट में बताओ कि आप क्यों वीडियो लाइक नहीं कर रहे हो, क्योंकि मैं जानना चाहता हूँ। और जितने भी लोगों ने इंस्टाग्राम पर इस playlist को शेयर किया, थैंक यू सो मच. अगर आपने इसको शेयर किया और मुझे टैग नहीं किया तो मुझे टैग करना मत भूलना, at the rate CodeWithHarry Instagram पे इस playlist का स्क्रीनशॉट लगा के स्टोरी डालोगे तो मैं आपकी स्टोरी वापस से डालूंगा ज़रूर। Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.